नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज के अंक में हम जानेंगे शनि पर्वत पर कुछ विशिष्ट चिन्हों के विषय में। ये चिन्ह होगी, एक चिन्ह कुछ इस प्रकार से बनता है जिसे लोग, बहुत लोग त्रिशूल का चिन्ह कहते हैं इस प्रकार से। तो एक चिन्ह होता है जिसे लोग फिश या मत्स्य का चिन्ह बनता है इस प्रकार से। हम सभी स्थितियों पर ध्यान देंगे कि ये निर्माण इसका किस प्रकार से हो रहा है और इसके फल क्या प्राप्ति होते हैं। तो आइए आज का अंक हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लें कि हमारी जो ये मिडिल उंगली है, ये बीच वाली उंगली जिसे मध्यमा कहा जाता है, मैं थोड़ा सा इस पिक्चर को जूम कर लेता हूं तो चीज़ें स्पष्ट हो जाएगी। ये देख लें, मिडिल वाली उंगली उंगली जिसे मध्यमा कहा जाता है या इसे मिडिल फिंगर कहा जाता है, इसके नीचे का जो क्षेत्र होता है ये होता है हमारे हथेली में शनि का क्षेत्र। ये शनि इतना सा भाग जो होता है, जितना भाग मैंने इसमें घेरा है, ये शनि पर्वत का क्षेत्र है। शनि पर्वत पर कोई भी चिन्ह हो, चाहे वो चिन्ह मत्स्य का हो, शंख का हो, क्रॉस का हो, त्रिभुज हो, चतुर्भुज या कुछ भी चिन्ह हो या सिंगल रेखा हो, ये कितना फल देगा, कितना शुभ फल की प्राप्ति देगी, ये निर्भर करेगा पर्वत के स्थिति पर। तो शनि पर्वत की स्थिति यदि शुभ होगी तो इसके परिणाम भी आपको शत प्रतिशत शुभ देखने को मिलेंगे। यदि शनि पर्वत की स्थिति अशुभ है या दबा हुआ है तो इसके परिणाम में काफ़ी अंतर आ जाता है। तो आज के हमारा सबसे पहले चिन्ह है मत्स्य का। ये फॉर्मेशन कैसा होता है तो ये देख लीजिए, मत्स्य का चिन्ह कुछ इस प्रकार से बनता हुआ प्रतीत होता है। जब ये बनता है तो इसमें दो तीन चीज़ें आपको देखनी आवश्यक हो जाती है। क्या यह मत्स्य बिल्कुल स्वतंत्र अवस्था में बन रहा है? स्वतंत्र कहने का अर्थ होता है किसी अन्य रेखा के सहयोग से ना बने। जैसा कि यहाँ पर हमारी हृदय रेखा, कई बार होता क्या है कि ये हृदय रेखा के सहयोग से बनता है, कई बार होता क्या है कि भाग्य रेखा जा रही है इसके सहयोग से बन रहा है। तो ये सहयोग से बनना, इसके फल कुछ अलग हो जाते हैं। और स्वतंत्र निर्माण मतलब किसी भी रेखा का इस पर कोई सपोर्ट नहीं है, उसे स्वतंत्र निर्माण कहते हैं, उसके परिणाम। तो स्वतंत्र जो फिश बनता है इसके परिणाम सबसे अधिक शुभ देखने को आपको प्राप्त होते हैं, स्वतंत्र रूप से मत्स्य जो बनता है। तो इसके क्या क्या परिणाम देखिए, मत्स्य का जो ऑलवेज आपकी हथेली में ये चिन्ह कहीं पर भी बने, चाहे शनि पर बने, चंद्र पे बने, शुक्र पे बने या हथेली में कहीं पे बने, ऑलवेज ये शुभ परिणाम देता है। मतलब हमेशा इसके परिणाम जो होंगे शुभ होंगे। अब ये शनि क्षेत्र पर क्या परिणाम देगा, आइए जब हम बात करते हैं शनि क्षेत्र के, तो ये मूल रूप से क्या कहता है कि धन से लोग इसे जोड़कर देखते हैं। तो ये तो अवश्य है कि जब ये शनि क्षेत्र पर है तो धन तो ये आपको प्रदान करेगा ही करेगा, ये तो तय है। इसका मुख्य चीज है कि कर्म से भाग्य का निर्माण करने वाला, जिनके हथेली में बिल्कुल स्पष्ट और क्लियर मत्स्य का चिन्ह हो, चाहे ये चिन्ह कुछ इस प्रकार से भी कभी-कभी बनता है, ये देख लीजिए इस प्रकार से, ये भी मत्स्य का चिन्ह है। तो कर्म से भाग्य का निर्माण करने वाला, अर्थात ऐसे जातक जो होते हैं इनका कर्म इतना अधिक होता है कि इनका भाग्य प्रबल हो जाता है।
क्योंकि ये कर्म के क्षेत्र, शनि क्या है, आपके कर्म का क्षेत्र है, तो ये कर्म के क्षेत्र पर बन रहा है और हमारी भाग्य रेखा इसी कर्म के क्षेत्र पर पहुंचती है। तो इस कारण से ऐसे जातक कर्म से भाग्य का निर्माण करने वाले होते हैं। यहाँ पर ये अति शुभ माना जाता है। धन संपत्ति तो इनके पास सर्वोपरि वो तो होगा ही होगा। अब दूसरा पॉइंट, जैसे पहला हो गया कर्म से भाग्य, दूसरा पॉइंट होता है कि ऐसे जातक जो है शनि क्षेत्र पर होना अनुशासन प्रिय, मतलब ये ऑलवेज किसी भी कार्य को नियम से, विधि विधान से, कानून से करना पसंद करते हैं। जो भी रूल हो, चाहे वो परंपरागत रूल हो, समाज के रूल हो, उसे तोड़ना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। अनुशासन प्रिय व्यक्ति होते हैं, ये स्वयं भी अनुशासन में रहते हैं। इनका ये हमेशा सोच होता है कि सामने वाला व्यक्ति भी बिल्कुल अनुशासन प्रिय हो, वो गलत कार्य न करे। ऐसे जातक यदि न्यायाधीश हो जाते हैं तो अच्छे न्याय करने वाले हो सकते हैं। ऐसे जातक यदि अन्य स्थितियां अच्छी हुई और ये न्यायाधीश बन जाते हैं या फिर कहीं पंच बन जाते हैं या किसी ऊंचे पद पर पदाधिकारी बन जाते हैं जिसे समाज में उत्थान करने में लगा दिया जाए, तो ऐसे जातक बिल्कुल अच्छे न्याय करने वाले, दूध का दूध और पानी का पानी करने वाले होते हैं, ये न्यायाधीश के रूप में। अब है कि शनि के क्षेत्र पर है तो ऐसे जातक आत्मज्ञानी भी होते हैं। इनका ज्ञान जो आत्मज्ञानी, ये ज्ञान एक तो शनि पर है तो गंभीरता का भी प्रतीक होता है कि ऐसे जातक बात कम करते हैं, लोगों से अनावश्यक रूप से ये बात नहीं करते, इनकी ये अक्सर चुप रहते हैं, एकांत प्रिय होते हैं, मतलब ये शांत वातावरण में रहना पसंद करते हैं, कोलाहल से दूर, छल कपट से दूर, कोलाहल से दूर, गंभीरता और एकांत प्रिय। साथ में अब देखिए ये ज्ञान का जो रूप होता है आत्मज्ञानी के साथ साथ अब ये रहस्य ज्ञानी हो जाते हैं, क्योंकि शनि के क्षेत्र पर बनना ये रहस्य विद्या को भी दिखलाता है। रहस्यमय विद्या अर्थात लोग इसे गुप्त विद्या के रूप में भी जानते हैं, रहस्यमय विद्या। यदि इनका झुकाव तंत्र की ओर है तो ऐसे जातक अच्छे तांत्रिक हो सकते हैं। गुप्त विद्या, ये गुप्त विद्या किसी भी क्षेत्र की हो सकती है, धन कमाने की भी गुप्त विद्या हो सकती है, ज्योतिषी शास्त्र भी एक गुप्त विद्या है, वास्तुशास्त्र भी गुप्त विद्या है, कुंडली पढ़ना, तंत्र मंत्र का ज्ञान होना, ये सारी चीज़ें या पूजा पाठ से रिलेटेड कुछ ऐसे विधि विधान को जानना, ये सभी चीज़ें गुप्त गुप्त विद्या की ओर इनका विशेष रुझान यहाँ पर होता है। तो ये है मत्स्य का चिन्ह जो आपको ऑलवेज शुभ होता है। कभी कभी देखिए मत्स्य का चिन्ह का फॉर्मेशन भी महत्वपूर्ण हो जाता है। अब देखिए कि होता क्या है कि यहाँ पर हमारी ये हृदय रेखा इस प्रकार से पहुँचती है। यहाँ पर हमने जो देखा है 90% लोगों में हथेली में इस प्रकार का मत्स्य का फॉर्मेशन होता है। ये देख लीजिए, ये फॉर्मेशन कब कैसे हो रहा है, तो एक तो इसमें एक रेखा आपकी हृदय रेखा की है, यहाँ इस प्रकार से जा रही है। थोड़ा सा मैं इसे पिक्चर स्पष्ट कर लूँ, इस प्रकार से यहाँ।
और यहीं पर क्या होता है कि इस प्रकार से आपकी भाग्य रेखा जा रही है। तो इस प्रकार का यदि इसका मुख इन दोनों के बीच में है तो ऐसे मत्स्य का जो निर्माण होता है ये कॉमन होता है। बहुत लोगों की हथेली में इस प्रकार का मत्स्य का चिन्ह देखेंगे। तो ये शत प्रतिशत वो मत्स्य नहीं है जिस मत्स्य के विषय में शास्त्र में कहा गया है। ये फॉर्मेशन हो रहा है आपके हृदय रेखा और भाग्य रेखा के मिलने से, इसके शुभ परिणाम आपको प्राप्त होंगे, लेकिन जो मत्स्य के शुभ परिणाम है ये इतने शुभ इसके परिणाम आपको देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये कॉमन सा ये सामान्य सा चिन्ह है। तो इसका फॉर्मेशन महत्वपूर्ण हो जाता है। कभी-कभी देखते हैं कि ये मत्स्य का चिन्ह इस प्रकार से कभी उल्टा इस प्रकार से बनता हो, उल्टा बनता हो, ऐसा भी हो जा हो सकता है कि आपके शनि पर ही बनता हो लेकिन ये नीचे की ओर दिख रहा हो। तो देखिए धन तो यहाँ आएगा ही आएगा, ये तो तय है, लेकिन धन के जाने के स्रोत भी खुलते रहेंगे, मतलब धन आएंगे और खर्च भी बहुत होंगे। ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी होगी। तो इसके फॉर्मेशन साथ में इसका ये देखता है, हो सकता है कि ये फॉर्मेशन कुछ इस प्रकार से हो कि ये सूर्य की ओर घुमा हो या फिर गुरु की ओर घुमा हो, तो अलग-अलग स्थितियों में इसके परिणाम भी थोड़े अलग-अलग हो जाते हैं, इसे ध्यान में रखना चाहिए। अब आइए एक चिन्ह जिसके विषय में आज बात करेंगे वो है यहाँ पर त्रिशूल का चिन्ह। ये त्रिशूल का चिन्ह, त्रिशूल का चिन्ह हथेली में कहीं भी बनता है तो ये शुभ माना जाता है। लेकिन शनि पर्वत पर जो त्रिशूल बनता है, यदि ये स्वतंत्र रूप में बनता हो, कहने का अर्थ है कि किसी अन्य रेखा का सहयोग नहीं, ऐसा ना हो कि इसमें भाग्य रेखा का तीन पार्ट हो रहा है, ऐसा नहीं, बिल्कुल स्वतंत्र यदि बनता है तो ये अति शुभ माना जाता है त्रिशूल बनना। जिनकी हथेली में इस प्रकार का चिन्ह बनता है, एक तो ऐसे जातक जो है बड़े पदाधिकारी हो सकते हैं, बड़े व्यवसायी हो सकते हैं, या फिर ऐसे जातक का धन आगमन का स्रोत कई हो सकता है। कारण क्या है कि यहाँ पर जो फॉर्मेशन होता है वो जनरली जो देखने को मिलता है कि हमारी भाग्य रेखा यहाँ पहुँचती है इस प्रकार से, और इसी भाग्य रेखा के दो तीन पार्ट हो जाते हैं। एक पार्ट जैसे इस प्रकार से सूर्य की ओर चले जाए, एक पार्ट यहाँ चले जाए इस प्रकार से। तो इस प्रकार का फॉर्मेशन भी एक त्रिशूल का ही फॉर्मेशन है। तो ये तीन भागों में बटना, तीन भागों में बटना, तो यहाँ एक चीज कह रहा है कि आपके धन आगमन के जो स्रोत होंगे, इनकम के स्रोत, वो एक से अधिक होंगे, एक से अधिक। यहाँ तीन रेखाएं तो ये स्रोत तीन प्रकार की हो सकती है, तीन प्रकार के स्रोत हो सकती है। एक सूर्य की ओर देख रही थी, एक स्रोत जो है सूर्य की ओर देखना, अर्थात सूर्य मतलब क्या होता है, सूर्य जो है आपके ऊर्जा को, प्रतिभा को चारों तरफ फैलाने का वर्क करता है। तो यहाँ ऐसे जातक का एक अच्छा नाम हो सकता है किसी व्यवसायिक क्षेत्र में, या हो सकता है ऐसे जातक का एक इनकम का स्रोत आ रहा हो इनकी नौकरी से, दूसरा एक हो सकता है व्यवसाय अलग हो, तो या हो सकता है इनके पास एक से अधिक व्यवसाय हो, तो कई स्रोत से धन के आगमन को भी दिखलाता है। और तो और ऐसे जातक जो है बड़े व्यवसायी देखने को मिलते हैं या फिर बड़े पदाधिकारी देखने को मिलते हैं। कभी-कभी ये फॉर्मेशन कुछ इस प्रकार से भी होता है, ये एक पार्ट हो सकता है आपके हृदय रेखा का हो, अब दो पार्ट जो है आपके भाग्य रेखा को, तो ये एक से अधिक मतलब यहाँ पर दो धन के स्रोत को ये स्पष्ट रूप से दिखा रहा है। लेकिन यहाँ एक चीज़ और भी ध्यान में देने की है कि शनि पर्वत की स्थिति यहाँ महत्वपूर्ण हो जाती है। पर्वत की स्थिति यदि कमजोर है तो इसके प्रभाव थोड़े कम आपको देखने की मिलेंगे। यदि इन रेखाओं पे बहुत अधिक किसी प्रकार के अन्य रेखाओं द्वारा यदि इस पर कट छट देखने को मिलता है तो यहाँ पे जो इसके प्रभाव, ये शुभ फल जो है ये बहुत कम आ जा, हो जाते हैं। इसे भी ध्यान में रखना चाहिए। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।